लेसी सिंह करवाइए ये काम, अपने भतीजे से लेसी सिंह से करवाइए।
बिहार के चर्चित रिंटू सिंह हत्याकांड में नीतीश सरकार के मंत्री लेसी सिंह ने सफाई दी है। बिहार सरकार में खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के मंत्री लेसी सिंह की ओर से जारी बयान में कहा गया कि सरसी के रिंटू सिंह हत्याकांड में मेरा नाम घसीटकर मेरी छवि और प्रतिष्ठा को धूमिल किया जा रहा है। मंत्री ने कहा कि मृतक की पत्नी द्वारा सरसी थाने में दर्ज प्राथमिकी में बताया गया है कि रिंटू सिंह की हत्या की साजिश लेसी सिंह की राजनीतिक रंजिश है, क्योंकि रिंटू सिंह आगामी विधानसभा चुनाव का संभावित उम्मीदवार था,
लेसी सिंह करवाइए ये काम, अपने भतीजे से लेसी सिंह से करवाइए। हमको मांग है यही है कि प्रशासन आए, यहाँ का नहीं आए, बाहर का आए, एसडीओ एसपी जो भी हो आए वो करे। हमको इस पे जो है ना इतना सा भी भरोसा नहीं है, इतना सा भी भरोसा ही नहीं है।
परिजनों का बयान दर्ज किया जा रहा है। परिजनों का आरोप था कि थाना प्रभारी थाना प्रभारी की लापरवाही के कारण ये घटना घटित हुई है, तो कल थाना प्रभारी को निलंबित कर दिया गया है और अभी परिजन जो बयान देंगे उसके आलोक में हम लोग आगे की कार्रवाई कर रहे हैं। लगातार छापेमारी चल रही है, कुछ नाम चिन्हित हुए हैं।
जो अपने आप में दर्शाता है कि मुकदमा में मेरा नाम घसीटने के लिए आरोपी बनाया गया है। अभी विधानसभा चुनाव में चार वर्ष का समय है, कौन उम्मीदवार होगा ये किसी को पता नहीं। विपक्षियों की साजिश है कि लेसी सिंह की लोकप्रियता को कम किया जाए, उन्हें मुकदमे में उलझाकर जनसेवा व गरीबों की मदद करने से दूर किया जाए।
देखिए, सबसे पहली बात तो हम जब सुने एफआईआर में दिया गया है तो हम तो हतप्रभ रह गए। जो एफआईआर में दिया गया है, हम पर आरोप लगाया है कि संभावित उम्मीदवार हो सकते थे रिंटू सिंह, इसीलिए हम उनका ये करवाए, इसमें हमारी भूमिका है। तो ये तो हम सुन के ही हतप्रभ रह गए कि ये संभावित में अभी तो चार एक साल चुनाव हुआ है, अभी चार साल बाकी है, कौन होगा कौन नहीं होगा, सैकड़ों हो सकता है। तो पहले तो एफआईआर में ही जो मेरा मुझ पर आरोप लगाया सुन के हम हतप्रभ रह गए। तो इसमें तो कहीं से हमारी सरकार जांच कराएगी। सरकार, हमारी सरकार में माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व वाली सरकार में सबको भरोसा रखना चाहिए कि यहाँ किसी को न फंसाती है हमारी सरकार, न किसी को बचाती है। उसमें पुलिस जांच करेगी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के महेशी मोतीचक गांव में दोपहर के एक बजे एक सिरफिरे ने धारदार हथियार से कई लोगों पर हमला कर दिया।
जिससे कि पूरे गांव में एक घंटे तक अफरा तफरी का माहौल बन गया। वहीं घटना में दो लोगों की मौत मौके पर ही हो गई, जबकि तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। मृतक की पहचान मोतीचक के रहने वाले 60 वर्षीय सियाराम मंडल के रूप में हुई है, जबकि दूसरे मृतक की पहचान 10 वर्षीय बालक रवि कुमार के रूप में हुई है। वहीं घायल की पहचान महेशी गांव के रहने वाले महेश्वरी देवी, रामदेव यादव, शबनम खातून के रूप में हुई है। सभी घायलों को स्थानीय लोगों की मदद से उपचार के लिए रेफरल अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां स्थिति नाजुक देख चिकित्सकों ने प्राथमिक उपचार के बाद भागलपुर भेज दिया। घटना की जानकारी मिलते ही सुल्तानगंज थाना पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और काफी मशक्कत के बाद सिरफिरे युवक को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की। घटना के बाद उग्र ग्रामीणों ने सुल्तानगंज पुलिस जीप पर ईंट पत्थर से हमला कर दिया, जिससे पुलिस जीप पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। घटना की जानकारी मिलने पर law and order DSP doctor Gaurav Kumar भी पहुंचे और परिजनों से पूछताछ की और समझा बुझाकर ग्रामीणों को शांत कराया। घटना के बाबत बताया जा रहा है कि सिरफिरा युवक ने अपने पिता सियाराम मंडल के ऊपर धारदार हथियार से कई बार हमला कर दिया, जिससे कि उसकी मौके पर ही मौत हो गई। वहीं बचाने वाले लोगों पर भी हमला कर दिया।
वो विकृत है मानसिक तौर से, उसका सत्यापन किया जाएगा। उन्होंने चार लोग के ऊपर, जो अभी तक इन्फॉर्मेशन है, चार लोग के ऊपर अटैक किया। दो जो लोग हैं, एक सत्तर साल के उनके पिता उनकी मृत्यु हो गई है और एक बच्चा था पाँच साल के आसपास, उनकी मृत्यु हो गई है। और दो लोग जख्मी हैं, अभी खतरे से बाहर हैं, उन लोगों का इलाज चल रहा है। और जो मारने वाला है वो भी घायल हो गया है और उन, उनकी भी इलाज चल रही है महागढ़ अस्पताल में।
प्रथम दृष्टया क्या लग रहा है सर?
देखिए, जैसे कि अभी तो जैसे मैंने बोला कि सुनने में आया है कि जैसे समाज भी बोला और जिस तरीके से जो कृत्य हुआ है, सब लोग बोल रहे हैं कि वो मेंटली जो है अनस्टेबल है, तो उस चीज़ का सत्यापन किया जाएगा और आगे की फिर विधिवत कार्रवाई की जाएगी।
पुलिस गाड़ी को भी सर क्षतिग्रस्त किया गया है ये।
इसका अभी कोई सत्यापन हुआ नहीं है। हम लोग देखेंगे, अगर कुछ ऐसा होगा, ऐसा अगर व्यवधान डाला गया है पुलिस की कार्रवाई में तो उसके ऊपर भी कार्रवाई की जाएगी, लेकिन अभी तक कुछ ऐसा सत्यापन हुआ नहीं है।
ग्रामीणों से सर क्या अपील है जो क्षेत्र में है?
देखिए, ग्रामीणों से ये अपील है कि कोई भी सूचना हो पुलिस को दें, इस, इस पुलिस का सहयोग करें और जल्दी कुछ भी ऐसा भविष्य में भी ऐसा दिखता है तो पुलिस हर संभव मदद करेगी।
भागलपुर के सबौर थाना क्षेत्र के दरियापुर के समीप मोटरसाइकिल मिस्त्री सड़क हादसे में बुरी तरह जख्मी हो गया। दरअसल जख्मी के पिता इजराइल अंसारी ने बताया कि बेटा सदीक अंसारी मोटरसाइकिल गैरेज में हर रोज की तरह काम करने के लिए जाता था। सुबह एक ग्राहक का मोटरसाइकिल ठीक करके चेक करने के लिए चलाने गया था, तभी अचानक ब्रेक लगने की वजह से खजूर के पेड़ में जा टकराया, जिससे सारिक अंसारी गंभीर रूप से घायल हो गए। स्थानीय लोगों ने देखा तो इसकी सूचना घायल के परिजनों को दिया। सूचना मिलने पर घटनास्थल पर पहुंचे परिजनों ने आनन फानन में जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल भर्ती कराया, जहां स्थिति गंभीर है। डॉक्टरों ने बताया कि उसके पीठ, सिर और शरीर के कई जगहों पर चोट होने की वजह से स्थिति नाजुक है।
नाथनगर थाना क्षेत्र में लगातार हो रही चोरी की घटना से लोग दहशत में जीने को विवश है। इलाके में बड़ी चोरी की घटना घट चुकी है। हाल में ही नाथनगर सार्वजनिक पूजा समिति अध्यक्ष पप्पू यादव का घर, जो कि थाना से चंद कदमों की दूरी पर है, चोरों ने मुख्य द्वार पर लगे दो सीसीटीवी कैमरे की चोरी कर ली थी। वहीं पुलिस लगातार इलाके में कड़ी गश्ती की बात करती है, बावजूद चोर बेखौफ होकर चोरी की घटना को अंजाम दे रहे हैं। नाथनगर थाना क्षेत्र के दरगाह लेन मस्कन बरारी चंपा नगर निवासी बांका जिला के ग्रामीण कार्य विभाग में एलडीसी पद पर कार्यरत कर्मी संतोष कुमार के घर का ताला काट कर अज्ञात चोरों ने चोरी की घटना को अंजाम दिया। घर के गृह स्वामी पत्नी एवं बच्चों के साथ छठ पर मनाने मुंगेर गए हुए थे। वहीं आज गृह स्वामी के छोटे भाई गौरव जब घर पहुँचे तो देखा कि घर के दरवाजे का ताला टूटा हुआ है। अंदर सभी रूम का ताला टूटा हुआ था। घर में रखे ट्रंक, गोदरेज और अटैची का ताला टूटा हुआ है और सामग्री बिखरी हुई थी। वहीं उसने इस बात की सूचना अपने बड़े भाई समेत घर के अन्य सदस्यों को दी। गृह स्वामी संतोष कुमार की पत्नी दीपू कुमारी ने बताया कि चोरों ने घर से लगभग 10 लाख मूल्य बराबर के सोने चांदी का आभूषण समेत नगद कपड़ा चुरा लिया है। सूचना पर दल बल के साथ पहुँचे पुलिस ने मामले की जाँच शुरू कर दी। वहीं आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे भी खंगाल रही हैं।
आया था तो कि लाइट बुता हुआ है, सारा मेरा पैसा जेवर सारा लेके मेरा चला गया, कुछ नहीं छोड़ा मेरे लिए।
अच्छा। कित कितने का नुकसान लगभग पता?
कितने का एक लाख तो वो चला गया, मेरा पैसा होगा। थोड़ा तो इधर उधर भी घुसा के रखते हैं, पूरा नहीं है गिन सकेंगे, लेडीज अपना रखते हैं। मेरा जेवर सब चला गया, शादी का जो था दहेज में मिला था हमको ना था, नाथ टीका था, झुमका था, चैन था, बच्चा का चार जोड़ी मठिया था, बच्चा के एगो चैन था, अंगूठी सब था, सब चीज, पायल सब था।
एक अच्छा। लग
माँ बाप दी थी, ऐसे तो हमको सब नहीं दी, थोड़ा थोड़ा करके मेरी मम्मी देती थी, सब रखे थे, मेरा सब लेके चला गया।
ठीक।
बहुत।
विश्व मधुमेह दिवस के अवसर पर इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की ओर से भागलपुर समाहरणालय परिसर से जागरूकता रैली निकाली गई, जिसमें लोगों को डायबिटीज को लेकर जागरूक किया गया। डॉक्टरों का कहना है कि अभी के समय में लोग ज्यादा तनाव लेते हैं। सुबह के समय मॉर्निंग वॉक नहीं करने के कारण भी आज के युवाओं में यह बीमारी तेजी से फैल रही है। इन लोगों का कहना है कि शहरी क्षेत्र में घूमने की जगह भी कम बची है, जिसके कारण भी यह बीमारी तेजी से फैल रही है। इससे रोकथाम के लिए लोगों को ध्यान देने की जरूरत है। वहीं प्रतिदिन सुबह में मॉर्निंग वॉक की सलाह दी है। रैली के दौरान शहर के कई प्रसिद्ध चिकित्सक, जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा अस्पताल के अधीक्षक, नर्स सहित वरीय पुलिस अधीक्षक निताशा गुड़िया ने भी रैली में हिस्सा लिया।
स्ट्रेस स्ट्रेन बहुत ज़्यादा लेते हैं लोग, महत्वाकांक्षाएँ बहुत ज़्यादा पाल रखे हैं और जीवन से संतुष्ट नहीं है। महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए उन्हें में जो तनाव है, तनाव जो है डायबिटिक का मुख्य कारण बन गया है आज भारत जैसे विकासशील देश में। तो हमें तनाव से बचना चाहिए। और दूसरा जो इनका बचने का एकमात्र उपाय है, जो अर्बन क्षेत्र में जनसंख्या की वृद्धि के साथ जो है खेलने कूदने और टहलने का जगह नहीं बचा, कारण बच्चों में भी ओबेसिटी होने लगा है, जो कि मिडिल एज तक आते आते उनको डायबिटिक होना तय है।
Bhagalpur ज़िले के सभी विधानसभा क्षेत्रों में मतदाताओं के लिंगानुपात की वर्तमान स्थिति में सुधार और महिलाओं का मतदाता सूची में अनुपात बढ़ाने को लेकर भागलपुर के प्रमंडलीय आयुक्त प्रेम सिंह मीणा, जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन और जिला निर्वाचन आयोग के अधिकारियों के साथ सबौर प्रखंड पहुँचे, जहाँ उन्होंने मध्य विद्यालय रानी तालाब के बूथ संख्या दो सौ तिरपन एवं दो सौ चौवन का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने बीएलओ पंजी एवं मतदाता सूची की गहन जाँच की एवं संबंधित बीएलओ को दिशा निर्देश भी दिया। आयुक्त ने निरीक्षण के दौरान विशेष अभियान के दौरान प्राप्त प्रारूप छह की जाँच की एवं संबंधित बूथ में दर्ज मतदाताओं के परिवार के बीच जाकर बातचीत भी की और मतदाता सूची में उनके परिवार से संबंधित किसी पात्र या सूची में शामिल होने के नियमानुकूल योग्य व्यक्ति का नाम छूटा तो नहीं, यदि छूटा है तो नियमानुकूल मतदाता सूची में नाम जोड़ने हेतु यथोचित कार्रवाई करने का दिशा निर्देश मतदान केंद्र स्तरीय पदाधिकारी को दिया गया। सबौर प्रखंड में मतदान केंद्र का निरीक्षण के बाद प्रमंडलीय आयुक्त जिला निर्वाचन कार्यालय में संचालित जिला संपर्क केंद्र का निरीक्षण भी किए और जिला संपर्क केंद्र को प्रभावशाली संचालन हेतु आवश्यक कार्रवाई का निर्देश दिया। इस दौरान अपर समाहर्ता राजेश झा राजा, आयुक्त के सचिव वारिस खान, उप निर्वाचन पदाधिकारी श्वेता कुमारी सहित कई अधिकारी मौजूद थे।